क्या हाल है दोस्तों, वेलकम टू द चैनल. इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि कैसे हम लोग हमारे Computer में जो Python इंस्टॉल्ड है उसको लेटेस्ट वर्जन में अपग्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे Computer में Python install है। अभी मैं क्या करता हूँ, स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे Python सर्च कर देता हूँ और यहाँ पे मैं Python ऐप को ओपन कर देता हूँ। तो यहाँ पे हम लोग जो Python का वर्जन इंस्टॉल्ड है उसको देख सकते हैं, वो है कि 3.12.1। ये अभी मेरे Computer में इंस्टॉल्ड है। आपके Computer में आप इस वीडियो को कब देख रहे हैं उसके हिसाब से कुछ और वर्जन नंबर आपको देखने को मिलेगा। अभी मैं क्या करता हूँ, एज ब्राउज़र ओपन करता हूँ और यहाँ पे मैं python डॉट ऑर्ग इस वेबसाइट को ओपन कर देता हूँ। यहाँ पे मैं कर्सर को अगर डाउनलोड के ऊपर लेके जाता हूँ तो यहाँ पे मुझे जो लेटेस्ट वर्जन अभी अवेलेबल है वो वर्जन नंबर देखने को मिलता है। अभी जब मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ इस वक्त लेटेस्ट वर्जन 3.12.6 है और मेरे Computer में 3.12.1 है। अभी हम लोग ये देखेंगे कि कैसे हम लोग मेरे Computer में जो Python इंस्टॉल्ड है उसको लेटेस्ट वर्जन में अपग्रेड कर सकते हैं। इसके लिए हमें क्या करना है, इस python डॉट ऑर्ग वेबसाइट में जाना है और यहाँ पे डाउनलोड्स में जाके जो भी लेटेस्ट वर्जन अवेलेबल है उसको डाउनलोड करना है। इस बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे डाउनलोड शुरू हो गया। यहाँ पे डाउनलोड अभी फिनिश हो गया है। अभी मैं यहाँ पे ये जो आइकॉन है जो फोल्डर जैसा दिखता है उसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये उस फोल्डर को ओपन करेगा जहाँ पे डाउनलोडेड फाइल्स को सेव किया जाता है, जनरली हमारा डाउनलोड फोल्डर्स के अंदर। अभी हम लोग क्या करेंगे, ये जो Python इंस्टॉलर डाउनलोड हुआ है इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे। ये Python सेटअप विंडो को ओपन करेगा और यहाँ पे अभी हमें अपग्रेड करने के लिए अपग्रेड नाउ ऑप्शन अवेलेबल है। अगर आप कुछ कस्टमाइज़ करना चाहते हैं तो आप लोग कस्टमाइज़ इंस्टॉलेशन के ऊपर क्लिक करके चेंजेस कर सकते हैं। अभी हम लोग क्या करेंगे, अपग्रेड नाउ ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। अगर यहाँ पे ये आपसे परमिशन मांगता है तो आप लोग परमिशन दे दीजिए। अभी यहाँ पे ये सेटअप प्रोग्रेस में है, ये फिनिश होने तक हमको वेट करना है। यहाँ पे अभी ये कहता है कि सेटअप वाज सक्सेसफुल। हम लोग इस क्लोज के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद जो भी फोल्डर और ब्राउज़र ओपन है उसको क्लोज करेंगे। अभी हम लोग देखेंगे कि कौन सा वर्जन इंस्टॉल्ड है Computer में। स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, Python सर्च करेंगे और Python ऐप को ओपन करेंगे। यहाँ पे अभी आप लोग देख सकते हैं जो भी लेटेस्ट वर्जन हमने वेबसाइट में देखा था वो अभी मेरे Computer में इंस्टॉल्ड है। तो इस तरह हम लोग हमारे Computer में जो Python इंस्टॉल्ड है उसको अपग्रेड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अच्छा नहीं लगा तो आप लोग डिसलाइक कर सकते हैं। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कर सकते हैं।